उत्तर प्रदेश के हाथरस में दलित लड़की के साथ हुए जघन्य अपराध की घटना का अभी पटाक्षेप भी नहीं हो पाया था कि पता चला बलरामपुर, बुलंदशहर, अजमेर जैसे कई अन्य शहरों से बलात्कार की घटनाएं सामने आ रही हैं। मीडिया काफ़ी कुछ दिखा रहा है, आपने देखा भी होगा। अभी 2 दिन पहले ही NCRB national crime record bureau ने 2019 में हुए अपराधों का डेटा सामने रखा है। वर्ष 2019 में प्रतिदिन 87 महिलाओं का बलात्कार हुआ है, मतलब प्रति घंटे 3 से ज़्यादा महिलाओं का बलात्कार हुआ है हमारे देश में। मीडिया अपने इस सुविधा के अनुसार हर साल 1 से 2 केस को उठाता है, हंगामा करता है। कुछ केसेस में न्याय मिल भी जाता है, कुछ केसेस में नहीं भी मिलता है। लेकिन 4 लाख से ज़्यादा केसेस में क्या होता है इसके बारे में पन्नों में ही दफन हो जाता है, आम आदमी को कुछ पता नहीं चलता है। वर्ष 2012 में निर्भया के साथ हुए गैंग रेप के मामले में 7 साल से ज़्यादा लग गया था न्याय दिलाने में या आरोपियों को फांसी पर चढ़ाने में। इतना हो हल्ला आंदोलन के बावजूद ये हाल हुआ था। पुलिस, प्रशासन, सरकार, न्याय व्यवस्था की संवेदनहीनता को समझने के लिए आज मैं आपके साथ एक केस साझा करना चाहता हूँ, Tukaram versus state of Maharashtra, जिसको Mathura rape case के नाम से जाना जाता है। यह घटना आज से लगभग 50 साल पहले 1972 में हुई थी और इस घटना के माध्यम से आप समझ पाएंगे कि हमारा प्रशासन, हमारी न्याय व्यवस्था एक्चुअल में कैसे काम करती है जब उस पर मीडिया का दबाव नहीं होता है। नमस्कार, मैं हूं विकास, आप देख रहे हैं factSheet.
लिख सकते हैं तो लिखिए, बोल सकते हैं तो बोलिए, और चिल्ला सकते हैं तो चिल्लाइए। और अगर आप ये भी नहीं कर सकते तो जो चिल्ला रहा है उसके साथ खड़े हो जाइए।
महाराष्ट्र के नागपुर से 130 किलोमीटर साउथ ईस्ट की तरफ चलने पर, छत्तीसगढ़ की तरफ जाने पर एक कस्बा पड़ता है देसाईगंज। यहाँ पर ज़्यादातर गोंड जनजाति के लोग रहते हैं। आजकल इसको नक्सलबारी या नक्सल आंदोलन का गढ़ माना जाता है। वहीं पर एक लड़की रहती थी मथुरा, जिसकी उम्र लगभग 14 से 16 के बीच में रही होगी। उसके माता पिता का देहांत पहले हो चुका था। अपने भाई जिसका नाम गामा था उसके साथ रहती थी। उम्र कम थी, मजदूरी का काम करती थी। मजदूरी का काम क्या करती थी ये समझिए कि वो पास में रहने वाली एक औरत नुनसी के साथ मिलकर गोबर के उपले बनाती थी। उसको सुखाकर वो बाजार में बेचा करती थी। आप लोग जानते होंगे ये छोटे शहरों में या कस्बों में या गांवों में होता है।
महिलाएं दीवालों के पीछे गोबर को चिपका देती हैं और वो धूप में सूख जाता है, उसको हम उपला कहते हैं। जो गरीब लोग होते हैं उसको बेचकर पैसा कमाते हैं, थोड़ा बहुत मिल जाता है। इस काम के दौरान ही मथुरा को नुनसी के भतीजे अशोक से प्रेम हो जाता है, दोनों शादी कर लेते हैं। लेकिन गामा को, जो मथुरा का भाई होता है, उसे पसंद नहीं होता है। वो पहुंच जाता है देसाईगंज थाना FIR दर्ज करवाने। उसकी कंप्लेंट वहां के हेड कांस्टेबल बाबूराव दर्ज करते हैं। वो अपहरण का केस दर्ज कराता है और उसमें नामजद करता है नुनसी को, उसके पति लक्ष्मण को और उसके भतीजे अशोक को। हेड कांस्टेबल सम्मन जारी करता है या कह लीजिए कि इत्तला दिलवाता है कि ये तीनों लोग हाजिर हों मथुरा को लेकर। 26 मार्च 1972 को रात में 9 बजे मथुरा, अशोक, नुनसी और लक्ष्मण, साथ में गामा भी, इतने लोग हाजिर होते हैं थाने में। हेड कांस्टेबल बाबूराव उनका बयान दर्ज करता है। अब उसकी एज की समस्या फंस जाती है कि उसकी उम्र क्या है, वो 18 पूरी हुई है या नहीं हुई है, उसके लिए डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होती है। तो बाबूराव चूंकि 10:30 बज चुका होता है तो सबको कहता है कि आप लोग घर जाइए और गामा कल डॉक्यूमेंट लेकर आएगा, उसके हिसाब से डिसाइड किया जाएगा कि आगे क्या होगा। बाबूराव चला जाता है अपना खाना खाने के लिए, 10:30-11 बजे का टाइम हो जाता है। जब बाबूराव चला जाता है तो वहां पर दो कांस्टेबल होते हैं, गणपत और तुकाराम, दोनों शराब के नशे में होते हैं। वो मथुरा को पुलिस स्टेशन के अंदर ही इंतजार करने के लिए कहते हैं और बाकी को बाहर जाने के लिए बोलते हैं। तो अशोक जो उसका पति होता है, उसका भाई गामा और नुनसी और लक्ष्मण, ये लोग थाने के बाहर आ जाते हैं। जैसे ही ये लोग बाहर आते हैं, अंदर से दरवाजा बंद कर लिया जाता है और लाइट ऑफ कर दी जाती है। गणपत मथुरा को बरामदा से ले जाकर उसको बिल्डिंग के पीछे लेकर चला जाता है और वहां पर उसके साथ बलात्कार करता है। उसके बाद तुकाराम की बारी आती है, लेकिन वो नशे में इतना धुत रहता है कि वो कुछ कर नहीं पाता है। इधर इंतजार कर रहे लोगों को शक होता है क्योंकि एकदम लाइट ऑफ हो चुकी होती है, दरवाजा बंद हो चुका होता है। तो नुनसी जो है हल्ला मचाना शुरू कर देती है, चिल्लाना शुरू कर देती है और भीड़ इकट्ठा शुरू हो जाती है। जब भीड़ चिल्लाना शुरू करती है तो फिर दरवाजा खोलता है और उसमें से सबसे पहले निकलता है तुकाराम। तुकाराम ये बताता है कि मथुरा पहले ही वहां से जा चुकी है, लेकिन जब तक वो ये बता ही रहा होता है, कहानी समझाने की कोशिश कर रहा होता है, तब तक उसके पीछे से मथुरा भी प्रकट हो जाती है और सबके सामने ही उसने ये बताया कि गणपत और तुकाराम ने उसके साथ क्या किया। भीड़ जो है चौकी को जलाने पर आमादा हो जाती है। हेड कांस्टेबल बाबूराव जो उस समय खाना खाने के लिए चला गया रहता है, उसको बुलाया जाता है। बाबूराव के समझाने पर भीड़ तितर बितर हो जाती है और उसके बदले में उसका FIR, Mathura का FIR दर्ज होता है। वैसे तो नियम है कि किसी भी महिला के साथ अगर बलात्कार होता है तो महिला कांस्टेबल के सामने ही वो घटना का वर्णन करेगी, लेकिन उस समय वहाँ नियम की किसको पड़ी थी। कोई महिला कांस्टेबल ना होने की वजह से वहाँ पर उन्हीं अपने बलात्कारियों के सामने ही मथुरा ने अपने साथ हुए कुकृत्य को वर्णित किया, जिसको बाबू राव ने दर्ज किया। घटना के 24 घंटे बाद डॉक्टर साहब ने उसका मेडिकल परीक्षण किया। मेडिकल परीक्षण करने के लिए टू फिंगर मेथड अपनाया। अब ये टू फिंगर मेथड क्या होता है? टू फिंगर मेथड में दो अंगुली को वजाइना के अंदर डालते हैं और दो अंगुली अगर आसानी से चली जाती है तो इससे ये सिद्ध होता है कि लड़की वर्जिन नहीं है और वो सेक्सुअली एक्टिव है। वैसे इस जांच का कोई मतलब नहीं निकलता था, क्योंकि मथुरा की अभी तो शादी हुई, इस लड़की की शादी हो चुकी हो, वो वर्जिन होगी, इसकी जांच करना मूर्खता होगी। लेकिन डॉक्टर साहब को कौन समझाता, उन्होंने जांच किया और लिख दिया कि वो सेक्सुअली एक्टिव थी और इस जांच से ये पता नहीं चल सकता था कि उसके साथ किसने सेक्स किया है। तो डॉक्टर साहब ने भी यही किया कि हाँ उसने सेक्स किया है, लेकिन किसके साथ किया है ये उन्हें भी पता नहीं। हमारे देश में आज भी लाखों से ज़्यादा ऐसी बलात्कार की घटनाएं हैं जिसमें महिलाएं सामने आकर रिपोर्ट नहीं कराती हैं। बहुत सारी पढ़ी लिखी महिलाएं भी मीटू जैसे मूवमेंट का इंतजार करती हैं कि मीटू आएगा तो मैं बताऊंगी। उसमें से भी बहुत सी कम होती हैं जो जाके FIR कराती हैं। आपने सुना होगा तनुश्री दत्ता ने FIR कराया नाना पाटेकर के साथ, उसमें क्या हुआ, साजिद खान के साथ के खिलाफ FIR हुआ, बहुत सारे केसेज आए लेकिन कुछ हुआ नहीं उसमें। और ये महिलाएं डरती क्यों हैं, FIR क्यों नहीं कराती हैं, इसका प्रमाण आपको मिलेगा सेशन कोर्ट के डिसीजन से। मथुरा मामले में 1 जून 1974 को सेशन कोर्ट का निर्णय आया। गणपत और तुकाराम को बाइज्जत बरी कर दिया गया, लेकिन ये तो कुछ भी नहीं था। जज साहब ने मथुरा को शॉकिंग लायर कहा, अद्भुत झूठ बोलने वाली माना गया। जज साहब ने कहा कि मथुरा ने फिजिकली रेजिस्ट नहीं किया था, चिल्लाई नहीं थी, प्रोटेस्ट नहीं किया था या प्रोटेस्ट का कोई साइन नहीं था, इसलिए इसे रेप मानना संभव नहीं। मथुरा के बयान और मेडिकल रिपोर्ट के आधार पर केवल इतना ही कहा जा सकता है कि मथुरा ने सेक्स किया है। ये जज साहब ने कि मेडिकल रिपोर्ट और मथुरा के बयान के आधार पर केवल इतना ही कहा जा सकता है कि मथुरा ने सेक्स किया है। और अगर सभी संभावनाओं को मथुरा के पक्ष में भी रख भी दें तो भी इतना कह सकते हैं कि उसने गणपत के साथ किया।
लेकिन ये रेप नहीं माना जाता। She had sexual intercourse in all probability with Ganpat. जज साहब ने अपनी तरफ से पूरी घटना का एक अद्भुत वर्णन दिया। जज साहब की नज़र में मथुरा ने अपनी मर्जी से गणपत के साथ सेक्स किया था। मेडिकल रिपोर्ट से कंफर्म होता है कि उसे सेक्स करने की आदत थी। She was habitual of having sexual intercourse. ये जज साहब का बयान। अब जज साहब ने क्यों कहा कि उसे आदत थी? जज साहब का मानना था कि जो औरतें सेक्स पहले कर लेती हैं वो भविष्य में सेक्स करने के लिए जल्दी तैयार हो जाती हैं, चाहे वो आदमी एकदम अनजान हो और चाहे वो जगह ही एकदम अनजान क्यों ना। कैसे कैसे लोग जज बन जाते हैं, ये आपको हमारे समाज को सोचना होगा। अब जज साहब के हिसाब से तो फिर देश की सभी शादीशुदा औरतें किसी भी आदमी के लिए और कहीं भी सेक्स करने के लिए तैयार हो जाती हैं, इनके लॉजिक के हिसाब से देखा जाए तो। लेकिन एक प्रश्न और उठा कि मथुरा ने अगर अपनी मर्जी से गणपत के साथ सेक्स किया था तो उसने आरोप क्यों लगाया रेप का? उसका भी बहुत ही अद्भुत जवाब जज साहब देते हैं कि क्योंकि भीड़ इकट्ठी हो गई थी और जब मथुरा बाहर निकली तो उसके परिवार वाले, उसका पति और उसका भाई भी था, तो अपने आप को सती सावित्री साबित करने के लिए उसने उलट के गणपत को दोषी ठहरा दिया और उसके ऊपर रेप का आरोप लगा दिया। क्यों आरोप लगाया? क्योंकि वो अपने आप को सती सावित्री साबित करना चाहती थी। कुल मिलाकर कोर्ट को ये समझ में आया कि मथुरा को सेक्स की आदत थी। उसने पुलिस कांस्टेबल गणपत के साथ पुलिस स्टेशन के अंदर अपने परिवार वालों की मौजूदगी में, वो लोग बाहर इंतजार कर रहे थे, उनकी मौजूदगी में उसने सेक्स किया और जब भीड़ इकट्ठा हो गई तो उसने अपने आप को सती सावित्री साबित करने के लिए गणपत को बलि का बकरा बना दिया। ये पूरी कहानी मनगढ़ंत मानी गई सेशन कोर्ट में और गणपत और तुकाराम को बरी कर दिया। जज साहब की अलौकिक क्षमता यहाँ पर खत्म नहीं होती है। प्रश्न उठा, मथुरा के सलवार पर जो धब्बे पड़े हुए थे सीमेंट के, वो कहाँ से आ गए? जज साहब ने उसका जवाब दिया है, मथुरा और अशोक आखिर प्यार करते थे तो धब्बे पड़ना जो है स्वाभाविक था। दूसरा प्रश्न उठाया वकील साहब ने कि गणपत के पैंट पर सीमेंट का दाग कैसे लग सकता है? तो जज साहब ने कहा कि गणपत जो है घर से सेक्स करके आया था, या हो सकता है उससे पहले जो उसने किसी और के साथ सेक्स किया हो उसके धब्बे लगे हों। मतलब 2 साल पहले हुई घटना, उसमें लगे धब्बे को जज साहब ने उस धब्बे को देख के ये बता दिया कि ये धब्बा किस आदमी या किस औरत का लगा हुआ है। किसी भी फॉरेंसिक रिपोर्ट की उन्हें जरूरत नहीं पड़ी। अब ऐसे जज के बारे में क्या कह सकते हैं। जिस लड़की का बलात्कार हुआ था उसी को बदचलन और ठरकी घोषित किया जा चुका था। अब तो बात ये थी कि चाहे चमड़ी बेच के भी लड़ाई हाई कोर्ट में लड़नी पड़े, मथुरा की मजबूरी थी कि वो लड़ाई लड़े। मामला नागपुर बेंच पहुंचता है, बॉम्बे हाई कोर्ट के नागपुर बेंच में पहुंचता है। वहां पर अक्टूबर 1976 में फैसला सुनाया जाता है। हाई कोर्ट कहता है कंसेंट और पैसिव सबमिशन में अंतर होता है। मान लिया जाए कि अगर मथुरा ने रेजिस्ट नहीं किया, चिल्लाई नहीं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कह सकते हैं कि वो मर्जी से सेक्स किया था। मर्जी मतलब कंसेंट का होना और पैसिव सबमिशन दोनों को इक्वेट नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पर सब पैसिव सबमिशन था, कंसेंट नहीं था। गणपत को 5 साल और तुकाराम को 1 साल की सजा होती। वैसे तो जो नियम था उसके हिसाब से इसकी दुगना सजा दी जा सकती। गणपत और तुकाराम ने सुप्रीम कोर्ट में अपील किया। यहाँ पर 3 जजों की बेंच तुकाराम और गणपत को बरी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने सेशन कोर्ट के लॉजिक को सही माना, मथुरा के साथ हुई घटना को बलात्कार मानने से मना कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने उसको पीसफुल अफेयर कहा, मतलब मथुरा ने अपनी मर्जी से गणपत के साथ सेक्स किया था। उसका आधार सुप्रीम कोर्ट ने दिया कि अगर मथुरा की मर्जी नहीं होती तो मथुरा को कहीं ना कहीं तो चोट लगनी चाहिए थी। सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के लॉजिक को डिनाई कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जैसे ही पुलिस वालों ने मथुरा को पुलिस स्टेशन के अंदर रुकने के लिए कहा था, मथुरा उसी समय चिल्ला सकती थी, वो उसको रेजिस्ट कर सकती थी। मथुरा को उस पुलिस वाले के पीछे पीछे नहीं जाना चाहिए था, पीछे बरामदा में, जिससे वो उसको पकड़ के बिल्डिंग में ले जा पाता। सुप्रीम कोर्ट का मानना था कि नो मीन्स नो तभी माना जाएगा जब आप उसको वायलेंटली रेजिस्ट करें, मतलब कि आप कम से कम उसका मुंह नोच लें, कम से कम कहीं ना कहीं उसको घाव हो, आपको घाव हो। जब तक कोई घाव नहीं मिलता है तब तक अगर आपके साथ बलात्कार हो जाता है तो ये माना जाएगा कि आपने अपनी मर्जी से ही सेक्स किया है, उसको बलात्कार की घटना नहीं मानी जाएगी। वैसे उस समय के कानून के हिसाब से किसी लड़की के साथ अगर सेक्स होता है तो उसको रेप 2 केसेस में कहा जाता है, या तो उसकी इच्छा के विरुद्ध हो, अगेंस्ट हर will, या उसके कंसेंट के खिलाफ, उसके कंसेंट के बिना। मतलब एक तो अपनी मर्जी से अगर किसी ने सेक्स किया है तो उसको आप रेप नहीं कह सकते। दूसरा, अगर वो तैयार थी, उसने अपना कंसेंट दिया था कि हाँ आप मेरे साथ सेक्स कर सकते हैं, तो भी उसको रेप नहीं माना जाएगा। लेकिन अगर यही कंसेंट आपको किसी दबाव में, मतलब मृत्यु का भय दिखाकर या किसी लालच को देकर या किसी भी तरह का इंजरी का डर दिखाकर ये कंसेंट हासिल किया गया हो, तो उसको आप रेप की ही कैटेगरी में रखेंगे। यह उस समय का नियम। सुप्रीम कोर्ट पहले ही ये मान लेता है कि मथुरा ने कंसेंट दिया था और फिर उसके बाद उसके अपनी एजम्पशंस पर पूरा काम करता हुआ चला जाता है और फिर मथुरा को ही झूठा और ठरकी घोषित करने में लग जाता है, जैसा सेशन कोर्ट करता है। मतलब कुल मिलाकर मथुरा को न्याय नहीं मिलता है। किसी गरीब औरत के साथ में क्या हो सकता है, वो एकदम परफेक्ट एग्जाम्पल जो है सेशन कोर्ट दिखाता है और सुप्रीम कोर्ट भी दिखाता है। आजकल हमारे यहाँ पर घटनाएं हो रही थी, मीडिया चिल्लाता है, बार बार चिल्लाता है। आपने निर्भया की माँ को देखा होगा कई बार रोते हुए कि हाँ हमारी बच्ची को न्याय नहीं मिल रहा है। ये ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपना पूरा जीवन छोड़ दिया, वो आके दिल्ली रहने लगी, वो पूरा 7 साल लगातार दिल्ली में केस ही लड़ती रही। कहाँ से पैसा आया, क्या किया लोगों ने, ये अब किसी को नहीं पता है। घर बेच दिया, जमीन बेच दी, क्या किया है ये केवल उनके परिवार वाले ही जानते हैं। लेकिन जिसके पास जमीन ही नहीं है वो कैसे केस लड़ता है, उसके बारे में कोई मीडिया, कोई भी एंकर, कोई बात नहीं होती है। ये घटनाएं सामने आई हैं। अब आगे देखते हैं कि इसमें क्या होता है, हमारा समाज कितना जगता है, मीडिया कितनी जगती है। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।